क्या Nikhil Jain से शादी करने से पहले ही नुसरत का प्लान था उन्हें छोड़ देने का? क्या नुसरत जहां इसीलिए निखिल जब कहता था कि कोर्ट मैरिज कर लेते हैं, मैरिज को रजिस्टर करवा देते हैं, तो इस बात को टाल देती थी? वेल, ऐसा ही चौंका देने वाला खुलासा अब नुसरत जहां के हस्बैंड निखिल ने किया है। कल नुसरत जहां ने एक स्टेटमेंट जारी किया था जिसमें उन्होंने पैसों को लेकर बात की कि निखिल ने उनकी ज्वेलरी, उनके एसेसरीज, उनके महंगे बैग्स सब कुछ अपने पास रख लिए। इलीगल तरीके से नुसरत जहां के अकाउंट से पैसे विड्रॉ करने की बात नुसरत ने कही और कहा कि नवंबर 2020 से ही हम लोग अलग रह रहे हैं। और भी निखिल को लेकर जितने भी खुलासे नुसरत जहां ने किए थे, अब निखिल का उन सभी पर जवाब आया है। आज निखिल की तरफ से एक स्टेटमेंट जारी किया गया है जिसमें उन्होंने नुसरत जहां की असलियत बताई है। निखिल ने आज एक पेज का स्टेटमेंट जारी करते हुए कहा कि मुझे नुसरत से प्यार नहीं था, उसके बावजूद मैंने नुसरत को शादी के लिए प्रपोज किया, जो कि उन्होंने खुशी-खुशी एक्सेप्ट कर लिया और फिर हम टर्की गए डेस्टिनेशन वेडिंग के लिए। 2019 में हमने शादी की और कोलकाता आकर एक रिसेप्शन भी रखा। हम दोनों पति-पत्नी की तरह रहे और सोसाइटी को भी हमने अपना परिचय इसी तरह दिया, क्योंकि जाहिर सी बात है नुसरत ने अपने स्टेटमेंट में कहा कि हम तो लिव इन पार्टनर्स की तरह थे, ये तो मैरिज वैलिड ही नहीं है। तो इस पर निखिल ने ये कहा है। निखिल ने कहा कि मैंने अपना समय और बाकी की चीजें एक पति की तरह ही नुसरत पर इन्वेस्ट की। मैंने उनके लिए क्या नहीं किया और मैंने हमेशा बिना किसी लालच के नुसरत को सपोर्ट किया। लेकिन शादी के कुछ ही समय बाद नुसरत के बर्ताव और शादीशुदा जीवन के प्रति उसके बिहेवियर में बदलाव आने लगे। खासकर अगस्त 2020 में एक फिल्म की शूटिंग के दौरान उसके तेवर ज्यादा ही बदले। आपको बता दें कि लास्ट ईयर नुसरत जहां ने यश दास गुप्ता के साथ ही फिल्म की थी एसओएस कोलकाता, और कहा जा रहा था कि तब से इन दोनों के अफेयर की खबरें आई। इसका कारण वो ही जान सकती है, लेकिन मेरी पत्नी के बर्ताव के अंदर इतने चेंजेस आए कि मैं भी एक बार के लिए सोचने लगा कि ये क्या हो रहा है। आगे निखिल कहते हैं कि हम जब साथ रहे तो मैंने लगातार नुसरत को मैरिज को रजिस्टर करवाने के लिए कहा, लेकिन वो बार-बार टाल देती थी। 5 नवंबर 2020 को नुसरत मेरे घर से अपना सारा सामान लेकर अपने पर्सनल फ्लैट पर चली गई। उसके बाद हम दोनों साथ नहीं रहे। वह अपने साथ अपनी सारी निजी चीजें, पेपर्स और डॉक्यूमेंट्स लेकर ही गई। इसके अलावा IT के पेपर्स और बचा हुआ कुछ सामान मैंने कुछ दिनों बाद नुसरत को भिजवा दिया। मीडिया में जो खबर आ रही है, ये खबरें पढ़कर मैं बहुत दुखी हूँ और इन्हें पढ़कर ऐसा लगता है जैसे मैंने नुसरत को चीट किया हो। और आखिरकार 8 मार्च को मैंने कोर्ट में सिविल सूट फाइल कर दिया, जिसमें मैंने शादी को रद्द करने की मांग की है। तो बाकी चीजें अभी कोर्ट में चल रही है, मैं उन पर ज्यादा बात नहीं कर सकता, लेकिन नुसरत ने मेरे ऊपर जो कुछ भी इल्जाम लगाए हैं वो सभी बेबुनियाद है। निखिल ने यह भी बताया कि शादी के बाद नुसरत का एक लोन खत्म करने के लिए निखिल ने अपने फैमिली अकाउंट से कुछ पैसे निकालकर नुसरत को ट्रांसफ़र किए थे, ये सोचकर कि जैसे ही उसके पास फंड्स आएंगे वो ये पैसा लौटा देगी। अगर नुसरत की तरफ से किसी भी तरह का फंड मुझे ट्रांसफ़र किया गया है तो वो सिर्फ और सिर्फ उस लोन को पे करने के लिए किया गया है जो मैंने उन्हें दिया था, और इस लोन में से अभी भी अच्छी खासी रकम जो है वो पेंडिंग है जो उन्हें चुकानी है, और जो भी इल्ज़ाम उन्होंने मुझ पर लगाए हैं वो बेसलेस है, उनमें कोई सच्चाई नहीं है। और मेरे पास मेरे बैंक स्टेटमेंट्स है, क्रेडिट कार्ड्स हैं जो प्रूफ है। मेरे परिवार ने नुसरत को छोटी बेटी की तरह पाला, ये जाने बिना कि एक दिन हमें नुसरत के कारण इस तरह का दिन देखना पड़ेगा। निखिल ने मीडिया से रिक्वेस्ट किया है कि कोई भी इस तरह का कमेंट ना करें जिससे मेरी पर्सनल लाइफ पर प्रॉब्लम आ जाए। तो ये बयान जारी किया है नुसरत जहां के हस्बैंड निखिल ने। वैसे नुसरत ने निखिल को हस्बैंड नहीं, उन्होंने तो कहा है कि ये शादी ही वैलिड नहीं थी और निखिल उनके लिए लिव इन पार्टनर से कुछ ज़्यादा नहीं है। नुसरत जहां का नाम उनके को एक्टर यश दास गुप्ता के साथ पिछले कुछ समय से जुड़ रहा है और कहा जा रहा है कि नुसरत जहां जो है यश के बच्चे की मां बनने वाली है।